चलिए बनाते हैं, आज एक बहुती बढ़िया सी नमकीन, तो दिवाली पर क्या होता है, जो हम पूजा के लिए खील लाते हैं न, तो सबके घर में वो बची जाती है, एक पैन ले लेना है, उसमें हम डालेंगे थोड़ा सदेची की, तो अभी मैंने ये थोड़ी से मूंफल डाल दी हैं, तो इनको अच्छी तरीके से हम भून लेंगे, तो अभी हम इनके साथ ही, अगर आपको काजू डालने हैं, तो आप इसमें अभी डाल सकते हो, तो मैं ये थोड़े से काजू भी डाल दे रही हूं, अब दोनों को साथ में अच्छी तरीके से भून लेंगे, थोड़ा गैस मंदी रखेंगे, बढ़ना क्या होगा ना यह जल जाएंगे, तो आप इसे नमकीन कहलो या फिर कोई मौनिंग या इविनिंग के लिए हलका फुलका सा स्नैक्स कह लीचे, तो यह देखे काजू और मुंफली हमारी भून चुकी हैं, तो अभी हम इनको निकाल डालेते हैं एक प्लेट में, तो यह मैने एक प्लेट में निकाल लिया हैं इनको साइड में रख देते हैं, यह ठंडा हो जाएंगी, अभी हम डालेगे इसमें राई, जरी पत्ता, अच्ये-जमेश कर लेना, डालेंगे थोडिएहलदी नमक, अभी हम डालेंगे माने, तो अच्छी तरीके से हमें इनको भून लेना है तो 3-4 मिनट इनको भूनने में लग जाएंगे मखाने अच्छे से भून चुके हैं तो अभी हम इसमें डाल देंगे ये खील तो इनको बस साफ कर लेना है इनका साफ करना बहुत जरूरी होता है क्योंकि यह जो खील होती है इस तरीके का इन पर छिलका होता है जो कि हमारे गले में अटक सकता है तो पहले खील को साफ कर लीज़े तब बनाना अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और मंदी गैस से इनको तीन-चार मिनट के लिए भूनना है गैस बिल्कुल मंदी रखनी है वरना यह जल जाएंगे तीन-चार मिनट हो गए है तो यह अच्छी तरीके से क्रिस्पी हो गए है तो अभी हम इसमें डाल देंगे जो हमने यह काजू और यह मुंभली तल कर रखे थे और डाल देंगे इसमें थोड़ी सी हम यह काली मिर्च नमक हमने पहले ही डाल दिया था अभी दो मिनट अभी से हम और चलाएंगे और फिर अब कैस बंद कर देंगे फ्रेंट्स यह हमारी खील की नमकीन बिल्कुल बनकर तयार है यह देखे बिल्कुल अच्छी तरीके से क्रिस्पी हो गई है तो जब यह ठंडी हो जाए तो आप किसी एयर टाइट कंटेनर में भर कर इसे रख लीजे और आप सुबह साम या टीवी देखते वक्त किसी भी टाइम आप इसे खा सकते हो फ्रेंट्स वीडियो पसंद आया हो तो आप मेरी वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए चलिए मिलते हैं फिर नेक्स वीडियो में तब तक के खिलि बाइ, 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 आया वाए!